हेलो एवरीवन, आज की वीडियो बहुत ही शानदार होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम जानेंगे छह ऐसी स्कीम्स के बारे में जिसमें अगर आप पैसे इन्वेस्ट करते हो तो उसमें आपको सबसे ज़्यादा टैक्स के बेनिफिट भी देखने को मिलेंगे और उसके साथ साथ उस पर आपको सबसे ज़्यादा ब्याज भी मिलेगा, यानी उसमें आपको सबसे ज़्यादा फायदा होने वाला है। और सारी चीज़ें हम बिल्कुल आसान भाषा में जानेंगे कि कौन सी स्कीम में हमें कितना टैक्स का बेनिफिट मिलेगा, कितना टैक्स कटेगा और इसके साथ साथ ये भी देखने वाले हैं कि उस स्कीम में कितने रुपए इन्वेस्ट करने पर आपको कितने रुपए मिलने वाले हैं। और लास्ट की दो स्कीम जो हम डिस्कस करेंगे उस पर आपको सबसे ज़्यादा टैक्स का बेनिफिट मिलेगा और उस पर आपको ब्याज भी बहुत ज़्यादा मिलता है। तो चलिए अब एक एक करके जानते हैं कि कौन सी स्कीम में हमें सबसे ज़्यादा टैक्स का बेनिफिट है और उनमें कितने रुपए इन्वेस्ट करने पर हमें कितने रुपए मिलेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं FD की। देखिए, जो हमारी FD होती है, फिक्स्ड डिपॉजिट, उसमें हमें एक बार पैसे जमा करने होते हैं और ये FD हम किसी भी पोस्ट ऑफिस या बैंक में भी करवा सकते हैं। तो जो टैक्स का बेनिफिट आपको मिलता है वो सिर्फ पाँच साल की FD में मिलता है। यानी अगर आप पाँच साल के लिए अपने पैसे किसी बैंक या पोस्ट ऑफिस में FD के रूप में जमा करवाते हो, कि मान लीजिए आपने कितने रुपए की FD करवाई हो, वहां पे डेढ़ लाख रुपए तक आपको टैक्स की छूट दी जाती है एटीसी के अंडर, यानी आपको डेढ़ लाख रुपए पे टैक्स नहीं देना। अगर हम बात करें इस पे आने वाले इंटरेस्ट, यानी जो ब्याज हमें मिलेगा, क्या उस पे टैक्स लगेगा? जी हाँ, अगर आप पाँच साल की FD करवाते हो उस पर जो भी ब्याज होगा उस पर टैक्स लगेगा। अब बात आती है कि वो टैक्स कितना लगेगा। देखिए, आपको कुछ नहीं करना, जो भी आपका ब्याज आएगा वो आपकी आपकी इनकम जो भी है आपकी इनकम, आप मान लीजिए दस परसेंट की स्लैब में आते हैं, आपको दस परसेंट इनकम टैक्स भरना होता है, तो आपको वो इंटरेस्ट अपने इनकम में जोड़ना है, तो आपकी जो टोटल इनकम होगी अब उसके हिसाब से आपको टैक्स देना है। तो जो इंटरेस्ट आएगा उसको आपको टैक्स की स्लैब के हिसाब से आपको टैक्स देना होता है। बात करें टीडीएस की, इस पर टीडीएस लगता है और जैसे हम पहले डिस्कस कर चुके हैं उसी हिसाब से इस एफडी पर आपका टीडीएस लगेगा। यानी नॉर्मल पर्सन के हिसाब से चालीस हजार रुपये और सीनियर सिटीजन के लिए पचास हजार रुपये तक टीडीएस नहीं कटता, उसके ऊपर आपका टीडीएस कटेगा। अगर आपने पैन कार्ड जमा करवा रखा है तो दस परसेंट टीडीएस कटेगा, अगर आपने पैन कार्ड जमा कर नहीं करवाया तो आपका बीस परसेंट टीडीएस कटेगा। बात करें इस पे मिलने वाले इंटरेस्ट की, तो हमें कितना इंटरेस्ट इसमें मिलता है। देखिए, फिलहाल पोस्ट ऑफिस की जो एफडी है पांच साल की, उसकी इंटरेस्ट रेट seven point five percent है और अगर हम इसमें दस लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो पांच साल के बाद ये हमारे रुपए बढ़ के हो जाएंगे लगभग तेरह लाख पचासी हजार के आसपास। हमारी अगली स्कीम जो पांचवें नंबर पे है जिसमें हम इन्वेस्ट करके टैक्स बचा सकते हैं वो है E L S S scheme, यानी इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम। देखिए, आपने बहुत कम इसके बारे में सुना होगा। देखिए, जैसा कि आप सबको पता है आज के टाइम पे हर कोई म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहता है, इसीलिए म्यूचुअल फंड में भी एक ऐसी कैटेगरी है, अगर आप उस कैटेगरी में इन्वेस्ट करते हो म्यूचुअल फंड की तो आपको टैक्स की रिबेट मिलती है। तो म्यूचुअल फंड की उसी कैटेगरी को E L S S category कहा जाता है। देखिए, इसमें कुछ अलग नहीं होता, जो हमारा म्यूचुअल फंड होता है जिसमें हम पैसे इन्वेस्ट करते हैं सेम यही वही स्कीम होती है, लेकिन इस स्कीम में क्या होता है, हमें तीन साल तक उसमें पैसे रखने होते हैं। जैसा कि हमने पहले जितने भी स्कीम को डिस्कस किया, सारी पाँच पाँच साल तक हमें पैसे रखने होते थे। जैसे पाँच साल की FD है, सीनियर सिटीजन है, और अगली स्कीम डिस्कस करेंगे उसमें भी कुछ ऐसे ही पाँच साल तक हमें या पाँच साल से ज़्यादा पैसे रखने होते हैं।
वैसे ही म्यूचुअल फंड की इस कैटेगरी में अगर आप टैक्स का बेनिफिट लेना चाहते हो तो आपको तीन साल तक पैसे रखने होंगे, उससे पहले आप पैसे नहीं निकलवा सकते। और अगर आप इस E L S S mutual fund में इन्वेस्ट करते हो तो एट्टी सी के अंडर आपको यहाँ पे भी डेढ़ लाख रुपए तक की टैक्स की छूट मिलेगी। तो E L S S category में म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने का फायदा ये होगा, आपको म्यूचुअल फंड के रिटर्न का फायदा तो मिलेगा ही, उसके साथ साथ आपका टैक्स भी सेव हो जाए। अगली स्कीम जो हमने चौथे नंबर पर रखी है जिसमें इन्वेस्ट करके हम टैक्स बचा सकते हैं, वो है हमारी हमारी senior citizen scheme. देखिए senior citizen scheme जैसे आपको नाम से पता चल रहा है, वो स्कीम जिसमें साठ साल से ऊपर के लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। कुछ केसेज में साठ से कम उम्र के लोग भी इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, जितनी भी हम स्कीम यहाँ पे डिस्कस करेंगे उस पर, तो आप हमारे चैनल पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं। इसको ब्रीफ में डिस्कस करें तो senior citizen scheme में हम तीस लाख रुपए तक इन्वेस्ट कर सकते हैं और सीनियर सिटीजन में हम जितने रुपए भी इन्वेस्ट करेंगे उसकी फिलहाल interest rate eight point two percent चल रही है, यानी आठ पॉइंट दो परसेंट के हिसाब से जो हमारा ब्याज बनेगा वो हर तीन महीने में हमें मिलता रहता है। अगर हम बात करें इस पे लगने वाले टैक्स की, senior citizen scheme में हम जितना भी पैसा इन्वेस्ट करेंगे उस पे हमें डेढ़ लाख रुपए तक की टैक्स की रिबेट मिलती है एटी सी के अंडर, यानी डेढ़ लाख रुपए तक हमें टैक्स नहीं देना। अगर हम बात करें इस पे लगने वाले इंटरेस्ट की, तो इंटरेस्ट पे भी हमने जैसे एफडी में डिस्कस किया, आपको इंटरेस्ट अपनी इनकम में जोड़ना है, जो टोटल इनकम आएगी आपको अपनी स्लैब के हिसाब से वो इंटरेस्ट देना है, और टीडीएस का भी प्रोविजन सेम रहेगा जैसे हमने पीछे डिस्कस किया। अब बात करते हैं हमारी नेक्स्ट कैटेगरी जो हमने तीसरे नंबर पर रखी है, वो है हमारी NSC स्कीम यानी national saving certificate scheme. देखिए जो हमारी ये NSC स्कीम है ये भी एक एफडी की तरह हमारी स्कीम होती है। इसमें हमें पाँच साल तक पैसे इन्वेस्ट करने होते हैं और ये पैसे हमें एक बार ही जमा करने होते हैं, यानी लमसम के रूप में इन्वेस्ट करने होते हैं। इसमें हमें मंथली इन्वेस्ट करने का ऑप्शन नहीं मिलता। और जितने भी पैसे हम इन्वेस्ट करते हैं तो फिलहाल इसकी interest rate seven point seven percent है। इस इंटरेस्ट रेट के हिसाब से इसके ऊपर ब्याज लगता है और पाँच साल के बाद हमें ये टोटल पैसे मिल जाते हैं। अगर हम बात करें इसमें मिलने वाले टैक्स की रिबेट की, देखिए जितने भी पैसे आप इस स्कीम में इन्वेस्ट करोगे उसमें से डेढ़ लाख रुपए तक आपको टैक्स की छूट मिलती है। और इसके अलावा अगर हम बात करें इसमें जो हमारा ब्याज बनेगा उस पर कैसे टैक्स लगेगा, इसमें सेम प्रोसीजर से हमारा टैक्स लगता है, यानी हमारा जो भी ब्याज आएगा उसको हमें अपनी इनकम में जोड़ना है, उसके बाद हम जो भी स्लैब में आएंगे इनकम टैक्स की उस हिसाब से हमें टैक्स देना है। और इसमें भी आपका टीडीएस काटा जाएगा। अगर हम बात करें टीडीएस काटने की तो सेम प्रोसीजर इसमें रहेगा। नॉर्मल पर्सन के लिए चालीस हज़ार, सीनियर सिटीजन के लिए पचास हज़ार। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो टेन परसेंट आपका टीडीएस कटेगा और अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आपका बीस परसेंट टीडीएस कटेगा। आइए अब बात करते हैं हमारे दूसरे नंबर की स्कीम की जिसमें इन्वेस्ट करके हम टैक्स बचा सकते हैं, वो है हमारी सुकन्या समृद्धि योजना। देखिए बहुत ही पॉपुलर स्कीम है, आपने बहुत बार इसके बारे में सुना होगा। हम अपनी एक साल से लेकर दस साल की गुड़िया का इसमें खाता खुलवा सकते हैं। ये एक इक्कीस साल की स्कीम है, यानी इसमें हमें पंद्रह साल तक पैसे जमा करने होते हैं, उसके बाद छः साल तक हमें कुछ नहीं करना होता। उसके बाद हमारे जो भी पैसे पंद्रह साल तक हमने जमा किए हैं उसके ऊपर ब्याज लगता रहता है। और जैसे हमारे इस खाते को चलते हुए 21 साल हो जाते हैं, 21 साल के बाद हमारा ये खाता बंद हो जाएगा और हमारे सारे पैसे हमें मिल जाएंगे। अगर हम बात करें इस पे मिलने वाले टैक्स की रिबेट की, तो देखिए जो भी पैसे हम इस स्कीम में इन्वेस्ट करेंगे सारे टोटली टैक्स फ्री होंगे, क्योंकि एक साल में इसमें हम 1.5 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं और इसमें आपको 1.5 लाख रुपए तक की टैक्स की रिबेट मिलेगी एट्टी सी के अंडर। इसीलिए यानी जितने रुपए भी हम इसमें इन्वेस्ट करेंगे सारे टैक्स फ्री होंगे। और सबसे बड़ा फायदा जो इस स्कीम में हमें मिलता है वो है जो भी हम इस स्कीम में इन्वेस्ट करेंगे उस पर जो भी ब्याज बनेगा उसके ऊपर भी कोई टैक्स नहीं लगेगा। यानी जितने रुपए हमने जमा करवाए उस पर भी कोई टैक्स नहीं है और जितना हमारा इंटरेस्ट बनेगा उस पर भी कोई टैक्स नहीं है। तो सबसे बड़ा फायदा हमारा इस स्कीम में इन्वेस्ट करने का ये है। अगर हम बात करें कि इस स्कीम में कितने रुपए इन्वेस्ट करने पर हमें कितने रुपए मिलेंगे, देखिए इस स्कीम की फिलहाल इंटरेस्ट रेट 8.2% है और इस ब्याज दर के हिसाब से अगर हम इस स्कीम में 12,500 रुपये हर महीना जमा करते हैं तो जैसे हमारा खाता ये पूरा होगा उस टाइम पे हमें मिलेंगे 69 से लेकर 70 लाख रुपए, यानी 69 से लेकर 70 लाख रुपए के आसपास। आइए अब बात करते हैं हमारी जो नंबर 1 की स्कीम है जिसको टैक्स बचाने के लिए हर कोई जो भी इंप्लॉय है वो यूज करता है, वो है हमारी पीपीएफ स्कीम। ये 15 साल की स्कीम है और इसमें हम हर महीना भी जमा कर सकते हैं या साल में जब हम चाहें ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और अगर हम बात करें पीपीएफ की, तो पीपीएफ में जितना भी पैसा हम इन्वेस्ट करेंगे वो सारा टैक्स फ्री होगा और उसके साथ साथ सुकन्या समृद्धि योजना की तरह ही इस पे जो भी हमें इंटरेस्ट मिलेगा वो भी हमारा सारा टैक्स फ्री होगा। तो इसीलिए सुकन्या समृद्धि योजना और जो पीपीएफ स्कीम है, अगर हम टैक्स बचाना चाहते हैं उस हिसाब से सबसे बेहतरीन स्कीम है। अगर हम बात करें रिटर्न की, तो अगर हम पीपीएफ अकाउंट में हर महीना 12,500 रुपये जमा करते हैं तो 15 साल के बाद हमें लगभग लगभग 7.1% इसकी इंटरेस्ट रेट है, उसके हिसाब से लगभग 40 लाख रुपए तक इस स्कीम में देखने को मिलेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज और क्लियर कर देता हूं। देखिए जो हमने ये दो स्कीम डिस्कस की है, सुकन्या समृद्धि योजना और पीपीएफ, इन दोनों की इंटरेस्ट रेट हर 3 महीने में बदलती रहती है। इसके अलावा जो और स्कीमें हमने यहाँ पे डिस्कस की हैं, हमने 5 साल की FD, यहाँ पे senior citizen scheme और या फिर हमारी national saving certificate scheme, ये तीनों स्कीमों में आप जब भी पैसे इन्वेस्ट करोगे उस टाइम पे आपकी जो इंटरेस्ट रेट होगी वही आपकी अगले 5 साल तक लगती रहेगी, उसमें कोई चेंज नहीं होगा।